Hello friends, welcome to my youtube channel, मैं हूँ दिव्या शर्मा आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हूँ कि एक साल से बड़े बच्चों का अगर दिमाग तेज करना हो तो ये दो चीजें आप उने ज़रूर खिलाइए सबसे फर्स चीज है केसर वाला दूद केसर में बहुत सारा प्रोटीन, केल्शियम, एंटियोक्सिडेंट होते हैं इसके बहुत ज़्यादा गुन है और हम ये भी जानते हैं कि दूद पीने से भी बच्चे को पोशक्तत मिलते हैं लेकिन अगर इन दोनों चीज़ों को इकठा कर दिया जाए तो ये बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन बन जाता है केसर वाला दूद पीने से बच्चे की हडियां मजबूत होती है इसके इलावा इन में पाय जाने वाला इंटियोक्सिडेंट बच्चे को ताकत देता है बच्चों की इमिनिटी पावर को बूस्ट करता है टॉक्सिंस बॉडी से बाहर करता है ये बहुत ही असान सा तरीका है बच्चों की स्ट्रेंथ को बढ़ाने का एक चीज़ आपको और बता दू अगर आपका बच्चा दूद नहीं पीता तो अगर आप उन्हें केसर वाला दूद पिलाते हैं तो बच्चा आराम से दूद पीली का दूसरी चीज़ है दिमाग को तेज करने के लिए बच्चे को रोजाना जो एक साल का हो चुका है उसको एक वालनेट आप जरूर खिलाएं सर्दियों के दिनों में आप ऐसे ही दे सकते हैं और गर्मियों के दिनों में से बिगो कर दीजिए एक चीज़ का और दियान रखें कि ये केसर वाला दूद आप बच्चों को सर्दियों में देते हैं तो इसके बहुत फाइदे होते हैं और इसका कोई नुकसान नहीं होता यानि कि एक गिलास गुनगुने दूद के अंदर आप एक कली केसर की मैश करके डाल दीजिए इसे फ्लेवर भी आ जाएगा और बच्चे के मुँवें भी केसर नहीं आएगा यानि ये बहुत टेस्टी चीज बन गई जो बच्चे की दिमाग को तेज करती है बच्चे को स्ट्रेंड देती है इमिनिटी पावर को भी बूस्ट करती है अगर आपको ये इन्फोर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए स्टे हल्दी, औल्वेस बेपी थैंक ये वाचिक वाचिक मैं वीडियो, ओके बाई